क्या आप भी बालों की जहडने और टूटने की समस्या से परिशान हैं? बालों की तूटने का इनका कमजोर होना है? यह इस कमजोरी का कारण भारी परदूशन और ठान-पान में जरूरी vitamins की कमी बालों की जहडने की समस्या को रोकने के लिए आप तरह तरह के उपाय करके ठक चुके हैं मगर आपको फिर भी राहत नहीं मिली तो अब मैं आपको एक ऐसा घरेलो नुस्का बताने जा रहे हूं जो आपके ज़रते होए बालों को तो रोकेगा ही रोकेगा लेकिन साथ में आपके गंजे सर पर भी बाल उगाने का काम करेगा अगर आपके भी सर में से कहीं कहीं से बाल उड़ते जा रहे हैं और आप गंजे पन के शिकार हो रहे हैं तो ऐसे में ये घरेलो नुस्का आपको की सारी समस्याओं से निजात दलाएगा तो ध्यान से सुनिएगा और follow जरूर करिएगा Boys and Girls कोई भी इस नुसके को अजमा सकता है अगर आपका घर में कोई छोटा बच्चा है उसके साथ भी ये प्रॉब्लम है या कोई fit 60 साल का इंसान भी इसको लगा कर अपने बालों की सारी समस्यों को जड़ से खतम कर सकता है तो देरी किस बात की फटा फट से वीडियो की तरफ बढ़ते हैं देखते हैं इस तेल को बनाना कैसे है और लगाना कैसे है धनिया की पत्ती आपके जढ़ते हुए बालों को रोकने के लिए बहुत असरदारी उपाय है धनिया आम तोर पर हर जगा हर मौसम में उपलब्ध होता है लेकिन सबसे ज़ादा ज़रूरी क्या है इसका सही तरीके से प्रियोग करना तो कैसे करना है वो जान लेते हैं लेकिन उससे पहले ये जाना बहुत जरूरी है कि धनिया कैसे आपके लिए फायदे मन्द है धनिये में होते हैं minerals, vitamins जो बालों को अंदर से portion देते हैं और उन्हें मजबूत करते हैं जिससे फायता को क्या मिलता है आपके बाल जढने बंद हो जाते हैं, आपकी डांडर्फ की समस्या खतम होती है, आपके बालों में नई जान और श्राइन आता है और आपके बालों को नया वॉल्लियूम मिलता है और जहां जिस एरिया से आपके बाल जढ गए हैं सर में, वहा आपके बालों के लिए वर्दान का काम करते हैं, अब जौन लेते हैं इस भैतरीन वाले तेल को बनाने के लिए हमें किन चीजों की जरूरत है, सबसे पहले लेना है आपने धनिया की पतियां, उनको आप अच्छे से धोलीजे और मिक्सी में ग्राइंड करके उनका जूस बना चुका है, अब हमने इसमें अट करना है नारियल का तेल, नारियल का तेल आपके बालों को मजबूती देता है, आपके बालों को वॉल्यूम बढ़ाता है, आपके बालों को सॉफनेस प्रोवाइट करता है, तो अपने बालों की लेंध के कॉर्डिंग आप नारियल का तेल सरे नंचema से मिक्स करें और वकांच के बरतन में स्टोर कर दें जब भी आपको लगाना हो तो ये इसको कितने टाइम के लगाना है और कब-कब लगाना है आपको इस तेल को हफते में तीन बार लगाना है और जब आप इस तेल को लगाए तो कम से कम एक घंटे के लिए अपने बालों में ऐसे ही रहने दे उसके बाद आप नॉर्मल शांपू कर लें जादा शांपू बिल्कुल मत लगाईएगा अगर आपकी भी ट्रीट्मेंट करने के बाद स्ट्रेटनिंग, क्यारटेन सब कुछ करने के बाद थैफॉल हो रहा है तो ज़रूर इस तेल को ट्राय करें और जम कर इस वीडियो को शेयर करें क्योंकि मुझे पूरी 101 पसंड गारंटी है और यही गारंटी आप भी लेंग टेक्यर स्टी हिल्डी